जंगल की एक धूप वाली सुबह तालाब के किनारे रहते थे चार कछुए, टिंकू, टिमकी, टॉम और शेली। ये चारों दोस्त हमेशा साथ मिलकर मजे करते थे। आज का दिन भी खेलने का दिन था। टिंकू ने जोर से कहा, चलो जंगल की सैर करते हैं और नए फल खोजते हैं। टिमकी ने उत्साह से कहा, हाँ, शायद हमें मीठे बेर मिल जाए। टॉम धीरे से बोला, लेकिन जल्दी चलना, नहीं तो शाम होने से पहले वापस नहीं आ पाएंगे। शेली सबसे छोटी थी। वो धीमी गति से चल पड़ी। बाकी तीनों दोस्त उसका साथ देने के लिए धीमे धीमे चलने लगे। जंगल में घूमते हुए उन्हें तरह तरह के पेड़ पौधे देखने को मिले। उन्होंने रंग बिरंगे फूलों की खुशबू ली और रसीले पत्ते खाए। अचानक उन्हें एक ऊंचा पेड़ दिखाई दिया जिस पर बहुत सारे पके हुए आम लगे थे। टिंकू ने कहा, वाह, लगता है आज हमें आम खाने का मौका मिलेगा। लेकिन आम तो पेड़ पर बहुत ऊपर थे। टॉम ने सोचा और बोला, मैं सबसे मजबूत हूं। मैं पेड़ पर चढ़कर आम लाता हूं। टॉम पेड़ पर चढ़ने लगा। टिमकी और टिंकू नीचे उसका इंतजार करने लगे। थोड़ी देर बाद टॉम मुंह में एक आम लेकर नीचे उतर आया। उन्होंने बारी बारी से वह स्वादिष्ट आम खाया। शेली को भी आम बहुत पसंद आया। फिर वे तालाब वापस चले गए। रास्ते में उन्होंने धूप सेंकते हुए सांपों को देखा और पेड़ों पर चिड़ियों को चहचहाते हुए सुना। वापस तालाब पहुंचकर वे सूरज को अस्त होते हुए देखने लगे। उन्हें आज का जंगल भ्रमण बहुत अच्छा लगा।